Hello everyone, welcome back to agriculture political. बहुत बहुत स्वागत है आपका। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो बढ़ते हैं आज के वीडियो की ओर। आईसीआर पीजी और पीएचडी का रैंक कार्ड आईसीआर के द्वारा रिलीज़ कर दिया गया है। अब रजिस्ट्रेशन और काउंसलिंग की प्रक्रिया जल्द ही शुरू होने वाली है। उम्मीद की जा रही है कि नेक्स्ट वीक तक आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी, जिसमें आपको रजिस्ट्रेशन और बहुत सारे प्रोसेस करने पड़ेंगे, जिसके लिए समय समय पर वीडियो आता रहेगा। लेकिन आज जिस विषय में हम बात करने वाले हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है पूरी काउंसलिंग प्रोसेस में या आपके एडमिशन में। आपने एग्ज़ाम दिया, आपकी अच्छी रैंक आ गई, लेकिन अगर आपके डॉक्यूमेंट्स पूरी तरीके से प्रॉपर नहीं हैं, आपको नहीं पता है कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, तो ये आपके लिए बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो आज हम इसी विषय में बात करने वाले हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार कर लेने चाहिए, अच्छे से उनके जो पीडीएफ्स हैं वो बना लेने चाहिए, ताकि आपको ऑनलाइन जब आप उन्हें अपलोड करें या जब ऑफलाइन आप फिज़िकल वेरिफिकेशन के लिए जाएं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम उससे रिलेटेड ना आए। तो आज हम बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स की। डॉक्यूमेंट्स के बारे में हमने बात करनी है, वो आपके सामने लिखे हुए हैं और दो इसके सामने डिवीज़न आपको दिख रहे हैं। एक ऐसा जब आप ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करेंगे, उसके बाद जब आपको सीट अलॉट हो जाती है तो आपको उस पर्टिकुलर कॉलेज में जाकर ऑफलाइन फ़िज़िकल रिपोर्टिंग करनी होती है, तो वहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होते हैं वो, तो इन दोनों के विषय में हम बात करेंगे। सबसे पहली चीज़ है आपको हाई स्कूल की मार्कशीट और सर्टिफिकेट चाहिए। मोस्ट ऑफ द जो बोर्ड्स होते हैं उनमें एक ही होता है सर्टिफिकेट और मार्कशीट। कई ऐसे हैं जहाँ पर मार्कशीट और सर्टिफिकेट अलग होता है, तो आप वो ले जा सकते हैं। पास दोनों हैं, वरना जो आपका है वो आपको रखना है। उसके बाद ट्वेल्थ की मार्कशीट, उसके बाद आपकी पीजी और पीएचडी के लिए जो आपने जहाँ से यूजी किया है वहाँ की जो मार्कशीट है, ट्रांसक्रिप्ट है, पीडीसी है, ये आपको रखना है अपने साथ। उसके बाद आपको जो एनटीए की तरफ से एडमिट कार्ड इशू हुआ होगा वो होना ज़रूरी है। कंफर्मेशन पेज जो आपने एप्लीकेशन सबमिट किया था वो होना चाहिए। रैंक कार्ड और काउंसलिंग लेटर होना चाहिए। और जो काउंसलिंग लेटर है वो जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तब आपको इशू होगा। अलॉटमेंट लेटर होना चाहिए। अलॉटमेंट लेटर आपको जब कोई सीट मिल जाती है उसके बाद आपको मिलता है। और जो ये एप्लीकेशन फॉर्म है, रैंक कार्ड है, अलॉटमेंट लेटर है, ये आपको ऑनलाइन अपलोड नहीं करना है, ये सब आपको फिज़िकल वेरिफिकेशन के समय लेके जाना है। और जो आपको जिस यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन मिलेगा वहाँ का भी आपको एक प्रोविजनल एडमिशन लेटर मिलेगा काउंसलिंग के दौरान, वो आपको ऑनलाइन अपलोड करना पड़ेगा during the process of counselling. और उसके बाद आप अपने साथ पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ्स, जो आपने जो एप्लीकेशन दिया था, एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करते वक्त जो आपने फ़ोटोग्राफ लगाई थी, वो फ़ोटोग्राफ आपके पास होनी चाहिए। आपको ऑनलाइन उसे नहीं सबमिट करना है, वो ऑलरेडी वहाँ पे होगी। लेकिन जब ऑफलाइन काउंसलिंग के लिए जाएँ तो कम से कम पाँच फ़ोटोग्राफ्स लेके जाएँ।
और आपका जो आधार कार्ड है उसकी कॉपी या फिर आपके पास जो भी गवर्नमेंट का वैलिड कोई भी प्रूफ हो अपनी आइडेंटिटी का, वो रखना है आपको। और ये आपको अपलोड भी करना है और ऑफलाइन counselling के वक्त भी ले जाना है, मतलब रिपोर्टिंग के वक्त ले जाना है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए कि आप कहाँ से हैं, कैरेक्टर सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो भी आपने लास्ट इंस्टीट्यूशन अटेंड किया है वहाँ का आपके पास कैरेक्टर सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, चाहे वो S C, S T, U P S, O B C, E W S, तो उसका आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। मेडिकल सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर आपकी कोई भी डिसेबिलिटी है। और अगर आप एम्प्लॉयर के कोटा से एडमिशन ले रहे हैं तो आपके पास उसका सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। तो ये दोनों ही जगह आपको यूज़ आएगा। और उसके बाद बात करते हैं प्रोसेस करने के लिए आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। और जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, कोशिश करिए कि वो तीन साल के अंदर हो। डोमिसाइल सर्टिफिकेट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आप दूसरे स्टेट में एडमिशन लेते हैं, ये इसी चीज़ से वेरीफाई होता है और उसी के बाद ही आपको आपकी स्कॉलरशिप ग्रांट की जाती है आईसीआर के द्वारा। जितने भी डॉक्यूमेंट्स बताए हैं मैंने, उन सभी डॉक्यूमेंट्स के तीन सेट ऑफ कॉपी आपको बनाने हैं, जो कि जब आप रिपोर्टिंग करने जाएंगे तब आपको सबमिट करने पड़ेंगे। स्टूडेंट्स भी बहुत होंगे जिनके पास एप्लीकेशन फॉर्म अभी प्रेजेंट टाइम में नहीं होगा, तो वो अपना लॉगिन डिटेल्स डाल के आईसीआर की वेबसाइट से निकाल सकते हैं। I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। सारी चीज़ें समझाने का मैंने पूरा प्रयास किया, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं प्रयास करूँगी कि मैं पूरी तरीके से उस बात को समझा सकूँ। धन्यवाद।